सही है। चलो, ये कहता है कि एक पार्टिकल है, क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ो और कोशिश करो इसको सॉल्व करने की। एक पार्टिकल है जिसपे मास टेन की पावर माइनस टू के जी का पार्टिकल है और वो उसके पास चार्ज भी है, पार्टिकल के पास इतना चार्ज भी है और उसके पास मास भी है और इनिशियली हॉरिजेंटल वेलोसिटी से चल रहा है। हॉरिजेंटल वेलोसिटी ये वाली जो वेलोसिटी है इनिशियली मान लो इधर हॉरिजेंटल भी वेलोसिटी से चल रहा है और in the presence of electric and magnetic field. अब उसके पास इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड दोनों है और उसके पास इनिशियल वेलोसिटी यू, जब t is equal to zero पर उसके पास वेलोसिटी थी टेन की पावर फाइव। अब इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पर प्रेजेंट है, ऑप्शन चेक करो, both electric field magnetic field present, तो इट इज नेसेसरी। अब हमें क्या करना है, it is necessary that particle will to keep the particle, condition क्या है, पार्टिकल को हमें हॉरिजेंटल ही चलाना है। देखो समझने की कोशिश करना, पार्टिकल हॉरिजेंटल जा रहा था और जब मैंने इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड लगाया अभी भी हॉरिजेंटल ही जाना। हमको ये नहीं पता है कि कांस्टेंट वेलोसिटी से जाना है या एक्सेलरेट होके जाना, पर जाना तो हॉरिजेंटल है यार। तो हॉरिजेंटल इस पार्टिकल को इसी लाइन में मूव कराना है मेरे भाई, इस पार्टिकल को इसी लाइन में मूव कराना है। तो अगर इस पार्टिकल को मुझे इसी लाइन में मूव कराना है तो सिंपल सी बात है, जो भी नेट रिजल्टेंट फोर्स आएगा या तो जीरो होगा तभी तो हॉरिजेंटल लाइन में मूव करेगा यार, या जो फोर्सेस आ रहे हैं वो इसी लाइन में हो, या तो एक्सेलरेट कराएँगे या तो डिसलरेट कराएँगे, मुझे इसे मतलब नहीं है, मुझे मतलब है उसको हॉरिजेंटल मूव कराने से। तो नेट फोर्स या तो जीरो होगा, या तो नेट फोर्स इस पार्टिकल पे जीरो होगा, या तो net force along the X axis ही होगा, ठीक है, वो चाहे इधर आए चाहे इधर आए, ठीक है। तो ये तो बात क्लियर है, ये हॉरिजेंटल मोशन का कंडीशन है। तो चलो नेट फोर्स जीरो पहले हॉरिजेंटल मूव कराते हैं। मैग्नेटिक फील्ड पर एक एक ऑप्शन चेक करते हैं। Magnetic field will be perpendicular to velocity of the particle. चलो वेलोसिटी ऑफ पार्टिकल भी इधर है और अगर मैं मैग्नेटिक फील्ड इसके ऊपर लगा देता हूं, मान लो परपेंडिकुलर लगा देता हूं मैग्नेटिक फील्ड बी, तो मैग्नेटिक फील्ड बी इधर है तो चार्ज पार्टिकल पे फोर्स जो लगता है वो, वो क्यू वी क्रॉस बी लगता है यार, चार्ज पार्टिकल पे फोर्स लगता है वो क्यू वी क्रॉस बी रखता है, तो वी क्रॉस बी, तो इस पे जो फोर्स है वो मैग्नेटिक फोर्स ऊपर की डायरेक्शन में आएगा, तो जैसे ऐसे छोड़ोगे तो ऐसे आ जाएगा, इस वाले प्लेन में मूव करेगा। तो, and E along the direction of velocity. अब देखो अगर इलेक्ट्रिक फील्ड वेलोसिटी के अलोंग है और मैग्नेटिक फील्ड ऊपर है तो, तो यार इलेक्ट्रिक फील्ड उसको उधर मूव कराएगा, मैग्नेटिक फील्ड इसको ऊपर लाएगा, तो हॉरिजॉन्टल वाला पाथ रहेगा ही नहीं, तो ये ऑप्शन गलत है।
B and E both along the direction आप ये बहुत सुंदर सा ऑप्शन है और ये सही भी है। Both E and B along the direction, अगर मैग्नेटिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड भी इधर हो और इलेक्ट्रिक फील्ड भी इधर हो, तो हम सबको पता है अगर मैग्नेटिक फील्ड वेलोसिटी के पैरेलल है तो यहाँ साइन जीरो से मैग्नेटिक फोर्स तो जीरो हो जाएगा, मैग्नेटिक फोर्स जीरो हो जाएगा और इलेक्ट्रिक फील्ड या तो उसको एक्सेलरेट कराएगा या तो मतलब अगर पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल है उसी के डायरेक्शन में है तो वो उसको एक कांस्टेंट एक्सेलरेशन देगा। तो ये वाला कंडीशन हॉरिजॉन्टल के लिए अच्छा है, मतलब ये सेकंड वाला सही है। Both E and B are mutually perpendicular and to the direction of velocity. अभी देखो अगर यहां से अगर तुम देखोगे both E and B perpendicular, अगर इमेजिंग करो, मैं परपेंडिकुलर का साइन थोड़ा सा मैं, अ, ऐसे लगा दूं तो तुम्हें ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा, क्योंकि यहाँ से, अ, एक मिनट, ये जो परपेंडिकुलर वाली जो वेलोसिटी है, हाँ, इसको मैं इधर ही बना देता हूँ। चलो both E and B perpendicular तो थोड़ा सा ज़्यादा समझ में आएगा। अगर वेलोसिटी वेक्टर इधर है, समझने की कोशिश करना, और मैग्नेटिक फील्ड और इलेक्ट्रिक फील्ड आपस में परपेंडिकुलर है, तो देखो अगर मैग्नेटिक फील्ड आपस में परपेंडिकुलर है तो यहाँ से अगर मैग्नेटिक फील्ड मैं बोर्ड के अंदर लगा दिया तभी भी तो वेलोसिटी के परपेंडिकुलर है। तो अगर मैं मैग्नेटिक फील्ड बोर्ड के अंदर लगा दिया तो बोर्ड के अंदर और भी वी क्रॉस बी फोर्स आ गया ऊपर, फोर्स आ गया, ये जो मैग्नेटिक फोर्स है बी वो ऊपर आ जाएगा मैग्नेटिक फील्ड की वजह से। सेकेंड ऑप्शन, क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड वेलोसिटी के परपेंडिकुलर है, जो बोर्ड के अंदर है चार्ज पार्टिकल इधर जा रहा है बोर्ड के अंदर भाई, तो फोर्स आ गया ऊपर वी क्रॉस बी। अब अगर इस फोर्स को इलेक्ट्रिक फील्ड कैंसिल कर दे तभी भी नेट फोर्स जीरो हो जाएगा और तभी भी इसकी वेलोसिटी कांस्टेंट हो जाएगी। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर वेलोसिटी इलेक्ट्रिक फील्ड में इधर लगा दूं, इलेक्ट्रिक फील्ड में, आ, किधर लगा दूं भाई, इलेक्ट्रिक फील्ड में इस डायरेक्शन में लगा दूं इलेक्ट्रिक फील्ड, और जो फोर्स इस पे क्यू ई लगाए जो कि मैग्नेटिक फील्ड के बराबर हो, मैग्नेटिक फोर्स के बराबर हो इलेक्ट्रिक फोर्स, तो ये, तो ये जो है ये भी तो फोर्स बोर्ड में देखो, ये भी तो जो मैग्नेटिक फील्ड है वो इधर है और जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो वर्टिकली डाउनवर्ड है क्योंकि इसका फोर्स ऊपर आ रहा था, तो ये मैग्नेटिक फोर्स ऊपर गया, इलेक्ट्रिकल फोर्स नीचे गया, दोनों एक दूसरे को कैंसिल कर दिए, नेट फोर्स जीरो हो गया, हॉरिजॉन्टल में जाता रहेगा। तो ये सुंदर सा ऑप्शन है हम लोगों का और ये भी सही है। थर्ड, फोर्थ चेक करते हैं, B should be along the direction of velocity and E should be perpendicular to. अब बी अलोंग द डायरेक्शन होगा वेलोसिटी, चलो बी अगर मैग्नेटिक फील्ड इसी के अलोंग होगा तो मैग्नेटिक फोर्स तो जीरो हो गया, और अगर परपेंडिकुलर इलेक्ट्रिक फील्ड इसके परपेंडिकुलर होगा, मान लो इलेक्ट्रिक फील्ड इधर है तो यार इलेक्ट्रिक फील्ड इधर है, चार्ज पार्टिकल को इधर मूव करा देगा, भाई हमने वेलोसिटी ऐसे है, इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे लगा दिया, तो जब इलेक्ट्रिक फील्ड लगा दिया और इधर कोई फोर्स ही नहीं लग रहा तो ये ऐसे जाएगा ना मेरे भाई, तो यहाँ से ये ऑप्शन गलत है, डिफ्लेक्ट हो जाएगा, हॉरिजॉन्टल नहीं चलेगा। मतलब ये हुआ सेकेंड और थर्ड हम लोग का सही है, तो अगर सेकेंड थर्ड सही है तो सही कर लेते हैं ना, क्या दिक्कत है। सेकेंड और थर्ड मतलब सी ऑप्शन सही है, बाकी सारे गए। चलो।